नमस्कार, स्वागत है आपका TNP News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शाहनवाज मिर्जा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन किया है और इस उद्घाटन कार्यक्रम का कई विपक्षी दलों ने विरोध भी किया है और इस कार्यक्रम का बहिष्कार करते नजर आए। उद्घाटन कार्यक्रम में कई नेता मौजूद रहे और उद्घाटन से पहले पीएम नरेंद्र मोदी को सेंगोल सौंपा गया, जिस नए संसद भवन में स्थापित किया गया है। और इस सब मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी के सांसद Ghanshyam Singh Lodhi से खास बातचीत की हमारे संवाददाता शिवम पांडे ने। क्या कुछ उन्होंने कहा आपको सुनवाते हैं।
नया संसद भवन मिल चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज इसका उद्घाटन किया, क्योंकि भारत देश की जो विकास की बातें की जाएगी अब नए संसद भवन से की जाती। इन्हीं सब मुद्दों के लेकर रामपुर से BJP सांसद Ghanshyam Singh Lodhi मेरे साथ मौजूद। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Sir, देश को तो नया संसद भवन मिल चुका है, अब जो विकास की बातें की जाएंगी, जनता की बातें की जाएंगी, अब इन्हीं से की जाएंगी, क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, पहले तो मैं अपने देश के प्रधानमंत्री को, माननीय मोदी जी को बधाई देना चाहता हूं, क्योंकि लोकतंत्र का एक इतना बड़ा उन्होंने ढांचा खड़ा किया है। और मैं समझता हूं क्योंकि सबसे अच्छा ऐसा भवन बनवाया है कि एक ऐतिहासिक तो है ही वो, एक अद्भुत भी है। हमने अंदर जाके देखा तो बड़ा अच्छा, हमने पहले कोई ऐसी इमारत नहीं देखी, इतना खूबसूरत तरीके से, इतना वास्तु के हिसाब से वो बना है, तो बड़ा सुंदर लगा। और हम तो, हमारा सौभाग्य है कि हम पहली बार आए और 28 तारीख है, आज 28 तारीख को उसके उद्घाटन में हम सब लोग शरीक हुए। और जो लोग रह गए हैं पछतावा उन्हें रहेगा, क्योंकि ऐसे क्षण में उन्होंने गंवा दिए और वो इस क्षण में आना चाहिए था सब लोगों को, लेकिन वो नहीं आ पाए। ये हम सौभाग्य है हमारा, हम ऐसे क्षण में उपस्थित होकर और माननीय मोदी जी के द्वारा जो उद्घाटन किया गया उसका, है ना, उसमें हम शरीक हुए।
सर, कहीं ना कहीं देखा जाए विपक्ष लगातार मोदी जी को कोसती हुई नजर आई कि राष्ट्रपति के द्वारा उद्घाटन नहीं करवाया जा रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने इसका शिलान्यास किया था 2021 में, प्रधानमंत्री जी ने ही उद्घाटन किया, लेकिन विपक्ष लगातार आज इस उद्घाटन से भी बहिष्कार किया, दूर भी रही, लेकिन विपक्ष को लेकर क्या कहेंगे सर?
देखिए, विपक्ष का काम है कितना अच्छा काम कर लो उसमें टांग अड़ाना, क्योंकि हर चीज़ का विरोध करती आई विपक्ष। पिछली बार देखा होगा सदन चला एक महीने लगभग, सदन चलने ही नहीं दिया उन्होंने। करोड़ों का नुकसान देश को भी हुआ, सरकार को भी हुआ, लेकिन उन्होंने सदन नहीं चलने दिया, कसम खा रखी विरोध करने की। और इतना सुंदर, इतना अच्छा काम आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने किया है, मैं समझता हूँ देश के हित में और इस लोकतंत्र के हित में ये बहुत बड़ा कदम है, क्योंकि लोकतंत्र पूरे देश का ही से चलेगा।
दिल्ली से चलता है और मैं समझता हूँ इसकी गूंज दूसरे विश्व तक जाएगी, क्योंकि हमारा बहुत बड़ा देश है और जो विकास की जो आने वाले समय में जो हमारा भारतवर्ष विश्व गुरु बनकर जो उभर रहा है, तो मैं समझता हूँ उसकी पहचान यहीं से बनेगी, इस लोकतंत्र के मंदिर से बनेगी।
2024 का लोकसभा चुनाव बस समीप है, क्योंकि प्रधानमंत्री उद्घाटन के बाद BJP मुख्यालय पहुंचे हैं और वहां उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के सीएम, जितने BJP शासित प्रदेश हैं वहां के सीएम से मीटिंग करेंगे। 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा वो कैसे होगा, किस रणनीति से लड़ा जाएगा, इसको लेकर भी एक सवाल है। सर, 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा समीप है, इसको लेकर कैसे, क्या, किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा पूरा?
देखिए, ये तो पार्टी तय करेगी। अभी तो माननीय मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री हैं और मैं समझता हूँ पार्टी उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी और हमारी पार्टी की पूरी तैयारी है। और हमारी तैयारी क्या, हम जिस दिन से चुनाव जीतते हैं तो अगले चुनाव की हम तैयारी शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये कार्यकर्ताओं की पार्टी है। हर कार्यकर्ता नेता है, हर कार्यकर्ता अभिनेता है। तो कार्यकर्ता जिस दिन से चुनाव जीत जाता है तो दूसरे चुनाव की तैयारी शुरू कर देता है। तो हमारी पूरी तैयारी है और 2024 में जो भी, जब भी डेट फिक्स होंगी चुनाव की, तो हम समझता हूँ पूरी तैयारी है और चुनाव मतलब हम यूपी से भी जीतेंगे और पूरे भारत से जीत के जो हमारा लक्ष्य है हमारे नेताओं का, उस लक्ष्य को पूरा करेंगे।
सर एक सर एक आखिरी सवाल और छोटा सवाल होगा कि विपक्ष एकजुट होकर BJP को हराने की कोशिश कर रही है, क्योंकि विपक्ष पूरा एक नीतीश कुमार सब राज्य में जाके सीएम से मुलाकात कर रहे हैं, क्या BJP कहीं ना कहीं हारती नजर आएगी, BJP भारी पड़ेगी विपक्ष पे?
देखिए, विपक्ष को आज पहली बार इकट्ठा नहीं हो रहा। पिछला जो 2019 वाला चुनाव था वो भी विपक्ष ने मिलकर चुनाव लड़ा था, सब लोग इकट्ठे हुए थे। लेकिन आज देखो कहाँ बैठा है विपक्ष और क्या स्थिति है। मेरे ख्याल में सब जो बड़ा, सबसे बड़ा नुकसान जो हुआ है विपक्ष को ही हुआ है। और मैं समझता हूँ विपक्ष ऐसी गलती साथ नहीं करेगा, क्योंकि अभी तो उनमें पहले नेता ही तय नहीं है कि नेता हमारा कौन होगा, प्रधानमंत्री की रेस में कौन उन्हें आगे बढ़ाया जाए। नीतीश जी अपने आप को कहते हैं, राहुल जी अपने आप को कहते हैं और दूसरे लोग हैं वो अपने आप को कहते हैं। तो मैं समझता हूँ जब तक नेता तय होगा जब तक चुनाव निकल चुका होगा।
तो ये थे Ghanshyam Singh Lodhi जी, जिन्होंने कहा कि विपक्ष के चेहरा अभी साफ नहीं है, क्योंकि 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ा जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट अमित के साथ शिवम पांडे, TNP News, दिल्ली।